आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
शुक्रवार को ताजनगरी में 26 केंद्रों के 38 बूथों पर स्वास्थ्य कर्मियों को कोविड-19 की वैक्सीन लगाई गई, जिनमें 11 शहरी और 15 ग्रामीण क्षेत्र शामिल हैं। एसएन मेडिकल कॉलेज में कुल चार बूथ बनाए गए थे। इस दौरान एसएन मेडिकल कॉलेज के वरिष्ठ चिकित्सकों और पूर्व प्राचार्य ने अपना टीकाकरण कराकर दूसरों को भी टीकाकरण कराने की सलाह दी।
ताजनगरी में कोविड 19 के वैक्सीनेशन के दूसरे चरण की शुरुआत शुक्रवार सुबह 10 बजे से हुई, जिसका टीकाकरण करीब शाम साढ़े पाँच बजे तक चला। ताजनगरी में कुल 26 केंद्रों के 38 बूथों पर टीकाकरण किया गया। इस दौरान 25 केंद्रों पर कोविशील्ड लगाए गए, जबकि जालमा कुष्ठ एवं अन्य माइक्रोबैक्टीरियल रोग संस्थान में पहली बार कोवैक्सीन लगाई गई। बता दें कि इस दौरान सर्वाधिक बूथ एसएन मेडिकल कॉलेज में बनाए गए। एसएन मेडिकल कॉलेज में कुल चार बूथ बनाए गए थे।
सभी जगह हमारी वैक्सीन पहुँच गई है और आज हमारे यहाँ पे 26 स्थलों में सैंतीस सेशंस लगाए जा रहे हैं और प्रत्येक सेशन में 100 लाभार्थियों को प्रतिरक्षित किया जाएगा।
तो कोविशील्ड के साथ साथ कोवैक्सीन पहली बार लगाई जा रही है आगरे में।
जी सर, वो हमारे यहाँ पर एक सेशन जालिमा के अंदर कोवैक्सीन का लगाया जा रहा है, जिसमें कि कोवैक्सीन लगाई जाएगी।
पिछली बार काफ़ी लोग रह गए थे, वंचित रह गए थे, वो नहीं लगवा पाए थे तो।
जो लोग पिछले 16 तारीख में जो रह गए थे उनको हमने अगले सेशन में जोड़ देंगे, तब वो तब लग जाएंगे।
देखिए, हमारा आज जो है SNMC में जो बूथ लगे हुए हैं वो हमारा टारगेट के लक्ष्य के अनुरूप ही आज सभी को वैक्सीनेशन लगाया जाएगा। और हमारे यहाँ जो है एक तो हमने जो है सबसे पहले जो है स्क्रीनिंग के लिए हेल्प डेस्क का में सभी लोगों की आईडी चेक होगी। उसके बाद वेटिंग रूम में भी सब लोगों का फिर जो है लिस्ट के अनुसार जो भी आ, उनका वेरिफिकेशन होगा वो किया जाएगा। फिर उसके बाद वैक्सीन जो है लगाई जाएगी वैक्सीनेशन रूम में। वैक्सीनेशन रूम में हमारे जो ऑफिसर्स लगे हुए हैं वो उनका वेरिफिकेशन के बाद टीकाकरण किया जाएगा। और टीकाकरण के दौरान अगर किसी तरह की प्रॉब्लम होती है उसको उसी हमारी जो टीम लगी हुई है उनका पूरी तरह से उपचार के लिए भी लगी हुई है। इसके बाद जो है हमारा ऑब्जर्वेशन रूम है जहाँ आधा घंटे सभी जो है वैक्सीनेशन जो लगाया जा रहा है उनका वहाँ पर regular checkup।
SN medical college में वैक्सीनेशन के दौरान चिकित्सकों में भी खासा उत्साह देखने को मिला। ऑर्थोपेडिक विभाग के अध्यक्ष डॉक्टर सीपी पाल और पूर्व प्राचार्य अजय अग्रवाल ने भी अपना वैक्सीनेशन कराकर लोगों से अपील की वो किसी भ्रामक प्रचार पर ध्यान न दें और अपनी बारी आने पर कोविड-19 का टीका जरूर लगवाएं। वरिष्ठ चिकित्सकों ने कहा कि भारत की दोनों वैक्सीन काफी सुरक्षित हैं, जिसके चलते दूसरे देशों में भी भारतीय वैक्सीन की मांग बढ़ रही है।
कुछ नहीं, थोड़ा सा वैक्सीन के बारे में समझाया गया, थोड़ा हमारा एनरोलमेंट हुआ और और वैक्सीन वैक्सीनेशन के सारे दुष्प्रभाव बताए जाते हैं वैक्सीनेशन से और मेरे ख्याल से ये सबको लगवानी चाहिए, पूरी तरह सेफ़ है और तभी हम कोरोना को कोरोना से कोरोना को मात दे पाएंगे।
सर आज कोवैक्सीन भी लगाई जा रही है जालमा में तो उसको लेकर क्या कुछ कहना है?
वो भी पूरी तरह सेफ़ है और पूरी तरह प्रमाणित है, सेफ़ है और लोगों को आगे बढ़कर लगवानी चाहिए।
आज 22 तारीख को मैंने यहाँ पर कोविड की फर्स्ट पहली प्रथम डोज ले ली है। मैं सितंबर के माह में कोविड से पॉजिटिव रहा और कम से कम 20 दिन में एम्स में भर्ती भी रहा। 20 दिन आईसीयू में 15 दिन और वैसे 5 दिन वार्ड में। और तब मैंने लोगों को सबको समझाया कि ये जो कोविड, ये जो बीमारी है, कोरोना जो बीमारी है, ये बीमारी बहुत ही भयानक और जानलेवा है और इसके विभिन्न रूप हैं, इसलिए वैक्सीनेशन से किसी को नहीं बचना चाहिए और हर व्यक्ति को जिसको जब मौका मिलेगा तो उसे वैक्सीन ज़रूर लगवा लेनी चाहिए। जो एक आध कोई साइड इफेक्ट्स बुखार वुखार आता है, इसका कोई इम्पोर्टेंस नहीं है और ये इन्फ्लुएंजा की वैक्सीन में भी और डीपीटी की वैक्सीन में भी हर एक को होता था।
एसएन मेडिकल कॉलेज में वैक्सीनेशन के दौरान कॉलेज के स्वास्थ्य कर्मियों के साथ एसएन मेडिकल कॉलेज के जूनियर डॉक्टरों में भी वैक्सीनेशन को लेकर खासा उत्साह और जोश देखने को मिला। तो वहीं इस दौरान जूनियर डॉक्टर सीनियर डॉक्टर्स के साथ सेल्फी लेते भी नजर आए। सी न्यूज के लिए अनिल कुमार की रिपोर्ट।